जय हिंद बच्चों, welcome to my GK class. Let's start the chapter number 25। The chapter name is know your books. ठीक है, चैप्टर नंबर 25 पढ़ेंगे, स्टार्ट करते हैं। A set of written, printed और blank pages fastened along one side and encased between protective covers. क्या हो, क्या है ये बुक्स? क्या इनके पेजेस एक लिखे हुए पेजेस होते हैं ये बहुत सारे, और ये एक दूसरे से चिपके हुए होते हैं, और इन सारे पेजेस को फिर इकट्ठा एक साथ चिपका के फिर इनको एक सुरक्षित कवर से ढका जाता है। ऐसा ही होता है किताब। Tick the correct option according to the definition provided about the types of books. यहाँ पे बुक्स की डेफिनेशन दी हुई है, कुछ बुक्स के आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड किए हुए हैं और ऑप्शन में आपको नीचे दिए हुए हैं ब्रैकेट में दो ऑप्शन, उसमें से राइट ऑप्शन पे टिक करना है और यहाँ, अ, फिल इन the blanks में फिल करना है। ठीक है, तो शुरू करते हैं। पहला है a book of maps is known as dash. ऐसा बुक जिसमें सिर्फ बहुत सारे मैप्स दिए होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? एनसाइक्लोपीडिया या एटलस, उन्हें कहते हैं एटलस। ठीक है, सेकंड है a book containing information on many topics is known as dash. ऐसा बुक्स जिसमें क्या है, बहुत सारे टॉपिक्स के बारे में क्या है, इंफॉर्मेशन होती है, वो क्या है, एल्बम या encyclopedia? Encyclopedia, right answer. Okay, third है a book to keep photographs is called as. Book जिसमें हम क्या है, फोटोग्राफ्स रखते हैं, क्या होता है, रजिस्टर में रखते हैं, एल्बम में रखते हैं, एल्बम। ए, अ, फोर्थ है a book that contains names and their respective telephone numbers is known as. ऐसा बुक जिसमें सीरियल वाइज क्या होते हैं, टेलीफोन नंबर्स रखे जाते हैं, और कंटेंट्स के क्या होते हैं, नेम और उनके फ़ोन नंबर रखे जाते हैं। क्या होता है, डिक्शनरी, डायरेक्शनरी, डिक्शनरी नहीं डायरेक्शनरी। ओके, फिफ्थ है a book which comes with a mobile phone and tells us how to use it is known as. क्या, मैनुअल। कोई भी फ़ोन खरीदते हैं आप, कुछ भी खरीदते हैं और उसके साथ क्या होता है, छोटी सी किताब, बुक प्रोवाइड की जाती है, उसे क्या कहते हैं, मैनुअल कहते हैं। ठीक है, अगला है sixth number, a book with words and their respective meaning in, in the alphabetical order is known as dash. आपके पास जो बुक होती है जिसमें क्या है, वर्ड मीनिंग्स दिए होते हैं, है ना, कुछ वर्ड्स के सीरियल वाइज उनके मीनिंग दिए होते हैं। क्या होता है वो, क्या कहते हैं उसे, डिक्शनरी। ठीक है, डिक्शनरी राइट आंसर। सेवन है a book with blanks, with blank pages and dates mention to write your daily experience is known as. ऐसा बुक जो सिर्फ ब्लैंक पेजेस के साथ आते हैं और उसमें ब्लैंक पेज में क्या लिखा होता है, सिर्फ डेट लिखा होता है। ठीक है, उस और उसमें आप क्या है अपने डेली रूटीन के बारे में, डेली एक्सपीरियंस के बारे में या जो भी मन करता है उसमें आप लिखते हैं। वो क्या होता है, डायरी, उसे हम कहते हैं डायरी। तो इस तरह से आप सुंदर सुंदर राइटिंग में करेंगे और इनको याद करेंगे। ठीक है बच्चों, ये चैप्टर आपका फिनिश हुआ। जय हिंद बच्चों।